स्वागत है आपके इस वीडियो में। बात करेंगे मोटिवेशंस के बारे में, बहुत ही शॉर्ट टॉपिक्स और बहुत ही जल्दी इसको फिनिश करेंगे। इसमें हम देखेंगे इसकी मीनिंग क्या होती है, इसका डेफिनेशन, इसकी आवश्यकता क्या है, इसकी प्रकृति और इसकी विशेषताएं क्या है। तो अभिप्रेरणा के बारे में इस वीडियो को मैं बात करने वाले हैं, इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को प्रारंभ करते हैं। दोस्तों आइए सबसे पहले जानते हैं कि मोटिवेशंस का अर्थ क्या होता है। मोटिवेशन के किताबी अर्थ जानने से पहले आप सबसे एक प्रश्न पूछना चाहूँगा। अब ये बताइए, कितने लोगों को, आप में से कितने लोगों को स्कूल्स में आपकी हैंडराइटिंग के लिए कभी गुड मिला है? मुझे तो भाई कभी नहीं मिला, क्योंकि मेरी हैंडराइटिंग इतनी थी नहीं अच्छी कि मुझे कभी गुड मिले। हाँ, मैथ्स के सॉल्यूशंस के लिए, मैथ क्वेश्चंस के लिए मुझे गुड ज़रूर मिला है, बट हैंडराइटिंग्स के लिए कभी गुड नहीं मिला है। और उस स्कूल के दिन को याद करिए कि बस कॉपी में एक बार मैम या सर के पेन से गुड लिख जाने पर हम कितना खुश होते थे। वास्तव में सर का ये गुड लिखना या सर का हमारे लिए शाबाशी देना या सर का वेरी गुड लिखना या कह देना, ये क्या होता था, एक मोटिवेशंस का पार्ट होता था। इससे हम मोटिवेट हो जाते थे, प्रोत्साहित हो जाते थे, हमें अभिप्रेरणा मिलती थी और हम अगले दिन और अच्छे से अपना होमवर्क करके लाते थे और अच्छे से अपनी हैंडराइटिंग नोटबुक पे राइटिंग पेज लिख के आते थे। तो ये क्या है, एक मोटिवेशंस का पार्ट है, इसी को मोटिवेशन और अभिप्रेरणा कहते हैं। तो मोटिवेशन से क्या हुआ, जनरल भाषा में समझिए, मोटिवेशन से क्या हुआ कि आपको आपकी क्रिया के प्रति और ऊर्जा प्राप्त हो गई। आपको इस, आप जो क्रिया कर रहे थे, जो चीज़ें सीख रहे थे, मोटिवेशंस के द्वारा आपको एक नई ऊर्जा प्राप्त हो गई, ठीक है, जिससे आप अपने कार्य को और अच्छे से करने लगे, आप अपनी क्रिया को और बेहतर तरीके से करने लगे, आपकी क्रिया करने के लिए आपको ऊर्जा प्राप्त हो गई। इसी चीज़ को दोस्तों यहाँ पे लिखा गया है कि मोटिवेशंस का अर्थ क्या होता है। मोटिवेशन वह प्रयास या तत्व है जो छात्र को अधिगम के प्रति प्रेरित करता है, अभिप्रेरणा कहलाता है। तो वह प्रयास या तत्व जो छात्र को अधिगम के प्रति प्रेरित करता है, अभिप्रेरणा कहलाता है, ठीक है। तो आपका गुड मिल जाना आपको सीखने के प्रति और प्रेरित करता था, तो ये अभिप्रेरणा कहलाता है। इंग्लिश में इसी चीज़ को लिखा गया है, those effort और element which motivate a student towards learning are called motivations. ठीक है, पहले हिंदी में समझ लेते हैं। प्रेरणा या अभिप्रेरणा एक आंतरिक शक्ति है जो व्यक्ति को कार्य करने के लिए उत्तेजित करती है। इनर पावर है आपका, आंतरिक शक्ति, आपको अंदर एक ऊर्जा मिल जाती है, एक शक्ति मिल जाती है जो आपके कार्य करने में मतलब मज़ा आ जाता है, दिल करता है बस करते रहें, अगर कोई मोटिवेट कर दे तो। ज़रा सोचिए क्लास में या फिर प्रेयर में सबसे मज़ा तब आता था जब प्रेयर में आपको बुला के आपके लिए पूरे प्रेयर में ताली बजवाई जाती थी, वाह, ये बेस्ट मोटिवेशन होता था। तो यही मोटिवेशन क्या है भाई, प्रेरणा या मोटिवेशन को प्रेरणा या अभिप्रेरणा कहते हैं। एक आंतरिक शक्ति है जो व्यक्ति को कार्य करने के लिए उत्तेजित करती है, ठीक है।
अब थोड़ा सा मोटिवेशंस के ओरिजिन पे चलते हैं कि इसकी उत्पत्ति कैसे हुई, ठीक है। तो अभिप्रेरणा को अंग्रेजी में motivation कहते हैं, जिसकी उत्पत्ति लैटिन भाषा के मोटम शब्द से या मोटम धातु से हुई है। मोटम धातु का अर्थ क्या होता है? मूव या मोशन, गति या चलना, मो-, मोटम धातु का अर्थ होता है। तो उत्पत्ति के आधार पर आप कह सकते हैं कि अभिप्रेरणा का अर्थ किसी कार्य में गति प्रदान करना है, क्योंकि मोटम का मतलब क्या होता है? मूव या मोशन या गति, ठीक है। तो उत्पत्ति के आधार पर आप कह सकते हैं कि अभिप्रेरणा का अर्थ किसी कार्य में गति प्रदान करना है। अर्थात आप यहाँ पे कह सकते हैं कि motivation का अर्थ क्या हुआ कि अभिप्रेरणा एक आंतरिक शक्ति है जो किसी कार्य में गति प्रदान करती है, ठीक है। चीज़ें समझ में आ गई बहुत आसान शब्दों में जो आप अपनी लाइफ से रिलेट कर सके। एक बार और पूरी चीज़ को पढ़ लेते हैं। वह प्रयास या तत्व जो छात्र को अधिगम के लिए प्रेरित करता है अभिप्रेरणा कहलाता है। और प्रेरणा या अभिप्रेरणा एक आंतरिक शक्ति है जो व्यक्ति को कार्य करने के लिए उत्तेजित करती है। अब देखिए उत्पत्ति अभिप्रेरणा की अंग्रेजी में motivation कहते हैं, जिसकी उत्पत्ति लैटिन भाषा के मोटम शब्द से या मोटम धातु से हुई है, जिसका अर्थ होता है मूव या मोशन, गति या चलना। उत्पत्ति के आधार पर आप अभिप्रेरणा का अर्थ कह सकते हैं कि उत्पत्ति के आधार पर अभिप्रेरणा का अर्थ किसी कार्य में गति प्रदान करना है। अर्थात अभिप्रेरणा एक आंतरिक शक्ति है जो किसी कार्य में गति प्रदान करती है। बहुत आसान शब्दों में आपका हिंदी में इसका अर्थ समझ में आ गया। अब जब अर्थ समझ चुके हैं तो इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे इंग्लिश में इसको इस आसान भाषा में लिख सकते हैं कि those efforts और element which motivate the student towards learning, उसके अधिगम के लिए मोटिवेट करता है, आर कॉल्ड motivation, ठीक है। तो motivation क्या है? Motivation is an internal power that stimulates a person to act, जो उत्तेजित या ऊर्जा प्रदान करता है एक पर्सन को एक्ट करने के लिए, काम करने के लिए। इंग्लिश में दोस्तों, the English word motivation is derive from a Latin word motum which means move और मोशन। ओके, तो on the basis of origin motivation means to provide, यहाँ पे प्रोवाइड रहेगा, ठीक है। Motivation means to provide a motion in any work, to provide motion in any work दोस्तों ये motivation होता है। दस अतः हम कह सकते हैं motivation is internal power that motivates a person to keep doing his और हर वर्क। जी ये चीज़ें समझ में आ गई, motivation का अर्थ समझ में आ गया। एक चीज़ और आपको समझनी होगी मोटिवेशंस में। मोटिवेशंस मान लीजिए आपने किसी बच्चे को गुड दिया या फिर किसी बच्चे को अवार्ड दिया, किसी बच्चे को आपने चॉकलेट दिया, ये चीज़ें तो motivation समझ में आती हैं कि चलो ये चीज़ें motivation है। एक ऐसी motivation है जो वास्तव में हम उस पर कभी ध्यान नहीं देते। अब आप उसे आप खुद से रिलेट करके देखिए कि क्या आपके घर में कभी ऐसा होता है कि कोई लेबर काम करता हो या फिर कोई भी इंसान या फिर कोई डिलीवरी बॉय जोमेटो या स्विगी या फ्लिपकार्ट या अमेजोन से कोई बच्चा आपके घर कोई प्रोडक्ट डिलीवर करने आता हो। अगर मान लीजिए वो बंदा प्यासा है, ठीक है, आपने उसे एक गिलास पानी पिला दिया या फिर आपने उसे चाय पिला दिया, आपने कुछ उसको खाने पीने की चीज़ें दे दी, तो ये भी एक मोटिवेशन का काम करती है, उन्हें आगे कार्य करने के लिए प्रेरणा देगी, उन्हें ऊर्जा देगी वो आपने आगे कार्य करने के लिए। तो ये भी एक प्रकार का क्या हुआ, मोटिवेशन हुआ। अगर आपके घर कोई काम करने लेबर आता है, I request to all of you, seriously I request, because I have related, you know, I can relate it seriously. And I know I'm not gonna say my personal work and all this thing, but yeah, I request to all of you, if it happens at your home, please do that, okay? आप अगर प्रोवाइड करा सकते हैं एक गिलास पानी ठंडा, that is enough, please do that, okay. तो ये भी एक मोटिवेशन का पार्ट होता है। जो भी मजदूर या जो भी लेबर काम करता है ना, उसको एक गिलास पानी दे देना एक मोटिवेशन होता है, ठीक है। या फिर उसे कभी कुछ खाने को दे देना, बिस्किट्स या चाय, तो ये क्या होता है, ये भी एक प्रकार का मोटिवेशन होता है जो उसको कार्य को करने के लिए और प्रेरणा देता है और प्रेरित करता है, ठीक है। ये चीज़ें मैं क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि जब आप ये चीज़ें समझ जाएंगे तो आपको इसके प्रकार समझने में मज़ा आएगा, ठीक है। उससे पहले हम बात कर लेते हैं थोड़ा इसके परिभाषा, देखते हैं कि डेफिनेशन क्या होता है, अभिप्रेरणा की परिभाषा क्या होती है। तो पहले स्किनर महोदय ने क्या कहा था कि अभिप्रेरणा सीखने का सर्वोत्तम राजमार्ग है, motivation is the best way to learn. दूसरा गुड के अनुसार, गुड जी ने कहा था कि अभिप्रेरणा कार्य को आरंभ करने, जारी रखने की प्रक्रिया है। अभिप्रेरणा कार्य को आरंभ करने, जारी रखने, तो यहाँ पे मुझे लगता है कुछ चीज़ें छूट गई हैं। वो गुड ने कहा था कि अभिप्रेरणा कार्य को आरंभ करने, जारी रखने तथा नियंत्रण करने की प्रक्रिया है, ठीक है। तो यहाँ पे आप थोड़ा ऐड कर लीजिएगा, motivation is the process of stimulating, sustaining and controlling an activity. तो गुड महोदय के अनुसार क्या होता है भाई, अभिप्रेरणा किसी कार्य को आरंभ करने, उसे जारी रखने तथा उसके नियंत्रण करने की एक क्रिया है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों मैकडूगल के अनुसार मोटिवेशंस की क्या परिभाषा है। अभिप्रेरणा वे शारीरिक और मनोवैज्ञानिक दशाएं हैं जो किसी कार्य को करने के लिए प्रेरित करती हैं। एक ही बात हुई कि motivation is the physical and psychological condition that motivates one to do something, that motivates to do something, ठीक है, जो किसी कार्य को जारी रखने के लिए प्रेरित करती हैं। ओके, सो मैकडूगल के अनुसार क्या था, अभिप्रेरणा वो शारीरिक और मनोवैज्ञानिक दशाएं हैं जो किसी कार्य को करने के लिए प्रेरित करती हैं। ओके, अब बात करते हैं वुडवर्थ के अनुसार। वुडवर्थ के अनुसार क्या है भाई, वुडवर्थ के अनुसार अभिप्रेरणा व्यक्ति की दशा का वह समूह है जो किसी निश्चित उद्देश्य की पूर्ति के लिए निश्चित व्यवहार को स्पष्ट करती है। Motivation is the state of individual which dispose him to certain behaviour for seeking goal. Okay, तो एक निश्चित उद्देश्य को, उद्देश्य की पूर्ति के लिए एक निश्चित व्यवहार को स्पष्ट करती है। कौन सा? अभिप्रेरणा, motivations. Last but not the least, Gates के अनुसार अभिप्रेरणा प्राणी के भीतर शारीरिक व मनोवैज्ञानिक दशाएं हैं जो उसे विशेष प्रकार की क्रिया करने के लिए प्रेरित करते हैं। तो ठीक है, ये दोस्तों एक दो तीन चार डेफिनेशंस, ये इजी शॉर्ट फॉर्म में आपके लिए यहाँ पे डेफिनेशन आ गया।
प्लीज़ आप इसे एक बार देख लीजिएगा। तो ये हो गई अभिप्रेरणा की परिभाषा। अब मेन पॉइंट पे आते हैं, इसके कितने टाइप्स होते हैं। प्रेरणा और मोटिवेशन दो प्रकार के होते हैं। देखिए, इनके प्रकार कई तरीके से विभाजित किए जा सकते हैं, ठीक है। पहले इस इन दो प्रकार को समझ जाते हैं। पहला प्रकार क्या है, पॉजिटिव मोटिवेशंस, इस दूसरा नेगेटिव मोटिवेशंस। इसको एक और कहते हैं इंट्रिंसिक मोटिवेशन और एक्सइंट्रिंसिक मोटिवेशन, यानी कि आंतरिक अभिप्रेरणा और बाह्य अभिप्रेरणा, सकारात्मक अभिप्रेरणा और नकारात्मक अभिप्रेरणा। अब यहाँ पे चीज़ों को समझ जाइए, आंतरिक प्रेरणा का मतलब क्या होता है। देखिए, किसी इंसान, पहले इसको देखिए, आंतरिक अभिप्रेरणा से तात्पर्य मनुष्य के शारीरिक तथा जैविक अभिप्रेरणा से है, जैसे भूख, प्यास, आत्मरक्षा एवं काम से है। इस प्रेरणा में बालक किसी भी काम को अपने स्वयं की इच्छा से ही करता है तथा इस प्रकार के कार्य करने में उसे सुख, शांति और संतोष प्राप्त होता है। कोई भी शिक्षक विभिन्न प्रकार के कार्यमों, कार्यक्रमों का आयोजन तथा स्थितियों का निर्माण करके बालक के अंदर सकारात्मक अभिप्रेरणा उत्पन्न करता है। सकारात्मक प्रेरणा को आंतरिक प्रेरणा यानी कि इंट्रिंसिक मोटिवेशन भी कहते हैं। अब इन चीज़ों का समझ आइए, आपको क्या समझना है यहाँ पे देखिए, स्वयं की इच्छा से ही करता है तथा इस प्रकार के कार्य करने से उसे सुख, शांति और संतोष प्राप्त होता है। अब एग्जाम्पल्स के तौर पे, कोई बच्चा भूखा है, कोई बच्चा पढ़ाई कर रहा है या फिर कोई कोई काम कर रहा है, ठीक है। अब वो भूखा है दोस्तों, अब वो भूखा है तो उसे कोई और उसे कहने नहीं आएगा कि तुम खा लो, उसे उसे और कोई प्रेरणा देने नहीं आएगा। खुद उसकी स्व इच्छा, खुद उसकी बॉडी उसको कहेगी, उसे मोटिवेट करेगी कि अब तुम खाना खा लो, खाना खा के तुम और अच्छे से पढ़ सकते हो, ठीक है। या फिर प्यास का लगना, या फिर अगर बहुत नींद आ रही है तो उसकी बॉडी खुद उसे ये ज़रूरत महसूस कराएगी कि अब तुम थोड़ा सो लो, उसके बाद तुम पढ़ाई कर लेना, ठीक है। तो जैसे कि वह काम, जैसे भूख, प्यास, आत्मरक्षा, तो वो सारी चीज़ें जो उसकी शारीरिक तथा जैविक अभिप्रेरणा, शारीरिक तथा जैविक क्रियाओं पर आधारित हो, तो ये आती हैं सकारात्मक के अंदर, यानी कि ये आती है इंट्रिंसिक के अंदर। आपके इंट्रिंसिक मतलब आपके अंदरूनी आंतरिक अभिप्रेरणा, ये आपकी खुद आपकी बॉडी ही आपको आपको एहसास कराएगी। और इससे क्या होता है भाई, इसको सुख और शांति मिलती है। प्यास लगी है पानी पी लिया, इसको सुख शांति मिली, भूख लगी है खाना खा लिया, इसको सुख शांति मिल गई। तो वह अभिप्रेरणा जो इसकी शारीरिक तथा जैविक क्रियाओं पे आधारित हो और जिसको करने से इसे सुख, शांति और संतोष प्राप्त होता हो और ये स्वयं की इच्छा से करता हो, तो वो क्या होता है भाई, आंतरिक अभिप्रेरणा होता है। इसके बिल्कुल विपरीत नकारात्मक प्रेरणा या बाह्य प्रेरणा। बाह्य प्रेरणा का मतलब क्या होता है, अब यहाँ पे समझ जाइए। पहले मान लीजिए किसी बच्चे को, किसी बच्चे ने, अभी आपने नीरज चोपड़ा को देखा, उन्होंने गोल्ड मेडल जीता, तो अब हम मोटिवेट हो गए कि अरे यार शायद मैं भी कर सकता हूँ, ठीक है। या फिर हम क्रिकेटर विराट कोहली, महेंद्र सिंह धोनी, जिन्होंने रिसेंटली अभी आईपीएल का फाइनल जीता है, तो हम जब बाहरी किसी को देख के खुद को मोटिवेट करते हैं अपने कार्य को करने के लिए प्रबलन या फिर अपने कार्य को करने के लिए एनर्जी प्राप्त करते हैं, तो उसे बाह्य अभिप्रेरणा या फिर नकारात्मक अभिप्रेरणा कहते हैं। ठीक है, एग्जाम्पल देखिए यहाँ पे, बाह्य अभिप्रेरणा से तात्पर्य मनुष्य के पर्यावरणीय अथवा सॉरी पर्यावरणीय अथवा मनोसामाजिक अभिप्रेरणा से है, जिसमें बालक के अंदर से नहीं बल्कि किसी बाह्य प्रेरणा से प्रभावित होकर वह किसी काम को करने में सफल होता है। जैसे आत्मसम्मान, सामाजिक स्तर एवं इंजीनियर, डॉक्टर, वकील, नेता, अभिनेता आदि बनने की इच्छा। हमने किसी अभिनेता को देखा, उससे हम प्रभावित हुए, उससे हम मोटिवेट हुए और हम खुद एक अच्छा अभिनेता बनना चाहते हैं। तो इस प्रकार के प्रेरणा में बालक किसी कार्य को अपनी मर्जी या स्वयं ना करके किसी दूसरे की इच्छा या बाह्य प्रभाव के कारण करता है। किसी दूसरे के व्यक्तित्व से हमें प्रभाव पड़ता है और हम वो करना शुरू कर देते हैं, इसी को बाह्य अभिप्रेरणा कहते हैं। ठीक है, तो अब देखिए इस कार्य को करने से उसे वांछनीय या निश्चित लक्ष्य की प्राप्ति होती है। तो वो जो लक्ष्य निर्धारित करके मोटिवेट हुआ है उस लक्ष्य की उसको प्राप्ति हो जाएगी। ठीक है, अब देखिए एक शिक्षक किसी बालक की प्रशंसा, यहाँ से देखिए, एक शिक्षक किसी बालक की प्रशंसा, निंदा, पुरस्कार या प्रतिद्वंदिता आदि का प्रयोग करके बालक को नकारात्मक प्रेरणा प्रदान करता है। इस प्रेरणा को बाह्य अभिप्रेरणा भी कहते हैं। अब समझ जाइए, जब जब हम क्लास में टीचर किसी बच्चे को की प्रशंसा करते हैं, उसकी तारीफ़ करते हैं या फिर उसकी निंदा करते हैं, उसकी आलोचना करते हैं, उसको पुरस्कार देते हैं या फिर उसका किसी से प्रतिद्वंदिता कंपटीशन कराते हैं, तो ये सारी चीज़ें क्या होती हैं, बाह्य अभिप्रेरणा के अंदर आती हैं। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है सी टेट और यूपी टेट के हिसाब से। अगर मान लीजिए एग्जाम में अगर ये पूछ देता है टेट में कि कोई शिक्षक एक बच्चे की तारीफ़ करता है या फिर प्रशंसा करता है, निम्न में से कौन सी अभिप्रेरणा है? सकारात्मक अभिप्रेरणा, नकारात्मक अभिप्रेरणा, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो मोस्टली अगर हमें इस बात की जानकारी नहीं है तो हम सकारात्मक ही टिक करके आएंगे। मगर यहाँ देखिए कि जो प्रेरणा हमें बाह्य स्रोत से प्राप्त होता है, बाह्य स्रोत किसी मनुष्य से, किसी व्यक्ति से, शिक्षक से, खिलाड़ी से, अभिनेता से, इंजीनियर से, वकील से, तो जो प्रेरणा हमें बाह्य स्रोत से प्राप्त होता है उसे हम बाह्य अभिप्रेरणा या नकारात्मक अभिप्रेरणा कहते हैं। समझ में आ गई? उम्मीद है दोस्तों समझ में आ गई। और जो प्रेरणा हमें स्वयं की इच्छा से होती है, खुद हमारा शरीर हमें कहता है, वो अभिप्रेरणा क्या होती है? आंतरिक अभिप्रेरणा या सकारात्मक अभिप्रेरणा कहती है। अब आइए, मैंने कहा था कि इसके अन्य भी प्रकार होते हैं, ठीक है, तो इसके दूसरे प्रकार क्या हो सकते हैं? अब मान लीजिए एक अभिप्रेरणा, इसके प्रकार मतलब वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, मगर ये तो हर किताबों में होती हैं। इसके अलावा इसके प्रकार क्या हो सकते हैं दोस्तों? इसके अलावा इसके प्रकार हो सकते हैं कि जैसे इनको हम कह सकते हैं कि स्वाभाविक मोटिवेशंस, ठीक है, स्वाभाविक, और इसको कहते हैं नेचुरल, उसको कहते हैं, कुछ किताबों में नेचुरल लिखा होगा और आर्टिफिशियल लिखा होगा। कहने का मतलब वही है, नेचुरली मतलब ऐसी चीज़ें जो हमें स्वयं हमें मोटिवेट करती हों, जैसे भूख का लगना, प्यास का लगना, नींद का आना, तो इसको कभी-कभी नेचुरल मोटिवेशंस यानी कि स्वाभाविक मोटिवेशंस भी कहते हैं, और इसको कभी आर्टिफिशियल यानी कि अस्वाभाविक मोटिवेशंस, अस्वाभाविक अभिप्रेरणा भी कहते हैं। अब आइए दोस्तों नेक्स्ट हम मूव करते हैं अच्छा सॉरी, इंग्लिश में तो बताया नहीं, तो इंग्लिश के, इंग्लिश में जिन बच्चों को, आ, लिखना है वो इसकी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। इसमें भी सेम वही चीज़ें कही गई हैं। क्या intrinsic motivation refer to motivation to engage an activity for it own sake, जो अपने खुद के लिए करे। People who, uh, intrinsically motivated work on the task because they find them enjoyable, वो उन्हें उसे आनंद मिलता है, उन्हें सर्टिफिकेशन मिलता है, उन्हें संतोष मिलता है। एक्सेंट्रिक में देखिए, एक्सेंट्रिक में क्या है भाई दोस्तों, इसको एक्सटर्नल भी कहते हैं, ठीक है। तो एक्सट्रिंसिक में, एक्सटर्नल में क्या होता है कि external motivation is the motivation that supplied by an outside force. We don't always find the daily task full of fun, enjoyment और excitement. तो जब एक्सटर्नल होता है motivation, वो ज़रूरी नहीं कि हमेशा आपको इंजॉयबल हो। तो आप इसकी स्क्रीनशॉट लेके आप इसको इजीली देख सकते हैं। हम नेक्स्ट मूव करेंगे इसकी प्रकृति और इसकी विशेषताएं पे, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इसकी सबसे पहले प्रकृति देखिए कि अभिप्रेरणा परिणाम एवं प्रक्रिया दोनों ही उत्पन्न करता है। मतलब motivation is the process and product both, ये प्रोसेस भी होता है और प्रोडक्ट भी होता है। तो परिणाम एवं प्रक्रिया दोनों है। motivation आपने किसी को मोटिवेट कर दिया, ये एक परिणाम भी हो सकता है और ये एक प्रक्रिया भी हो सकती है। अभिप्रेरणा का जन्म किसी न किसी आवश्यकता से ही होता है। जब कोई चीज़ ज़रूरत होगी तो आप उसको करने के लिए मोटिवेट होंगे, मोटिवेशंस की तलाश करेंगे। तो आवश्यकता सॉरी अभिप्रेरणा की जन्म किसी न किसी आवश्यकता से होती है। नेक्स्ट बात करते हैं, अभिप्रेरणा किसी व्यक्ति को तब तक क्रियाशील लगती है जब तक उसके उद्देश्य की प्राप्ति ना हो। अब मान लीजिए आपको एक अच्छा क्रिकेटर बनना है, ठीक है, तो आप तब तक motivation को आपके ऊपर कार्य करेगी जब एक आप क्रिकेटर ना बन जाए, उसके बाद आपकी प्रैक्टिस कार्य करती है, ठीक है। तो अभिप्रेरणा कब तक आपको कार्य करती है? जब तक आपका लक्ष्य प्राप्त ना हो जाए। अभिप्रेरणा का उत्पन्न करने वाले कारकों को मनोवैज्ञानिक भाषा में अभिप्रेरक कहते हैं। इंग्लिश में इसको मोटिवेशंस की क्या कहते हैं, मोटिवेशंस के कारक को कहते हैं क्या, मोटिव कहते हैं, मोटिव इंग्लिश में मोटिव कहते हैं और हिंदी में अभिप्रेरक कहते हैं। तो इसकी एक और प्रकृति और विशेषता है कि अभिकारकों के सॉरी अभिकार अभिप्रेरणा का उत्पन्न करने वाले कारकों को मनोवैज्ञानिक भाषा में अभिप्रेरक कहते हैं, ठीक है। अब अभिप्रेरकों के दो भाग होते हैं, कौन कौन से भाई, आंतरिक अभिप्रेरणा और बाह्य अभिप्रेरणा, जो कि हम अभी हम पढ़ चुके हैं। किसी मनुष्य के अंदर चा, चाहे वो आंतरिक अभिप्रेरणा या बाह्य अभिप्रेरणा हो, इनसे उत्पन्न अभिप्रेरणा हमेशा आंतरिक होती है। अब देखिए, हम तो यहाँ पे बात सोर्स की कर रहे थे ना, आंतरिक में क्या होता है, हमें सेल्फ motivation मिलता है, और बाह्य में क्या होता है, हमें किसी अन्य साधनों से हमें motivation मिलता है। लेकिन जो motivation प्राप्त होगा वो तो हमेशा इंटरनल होगा ना, आंतरिक शक्ति होगी, इंटरनल पावर होगा। उसी चीज़ को यहाँ पे लिखा गया है, किसी मनुष्य के अंदर चाहे आंतरिक अभिप्रेरणा चाहे बाह्य अभिप्रेरणा हो, अभिप्रेरणा हमेशा आंतरिक ही होता है। जो motivation मिलेगा ना वो हमेशा इंटरनल पावर ही होगा। सोर्स चाहे इंटरनल और एक्सटर्नल हो सकते हैं, मतलब अभिप्रेरणा अभिप्रेरक जो आपको अभिप्रेरणा दे रहे हैं वो चाहे आपके बाह्य हो सकते हैं।
अभिप्रेरणा मानव के अंदर उत्पन्न होने वाली उत्तेजना होती है जो उसके व्यवहार में परिवर्तन कर देती है। जिस व्यक्ति में जितना ज़्यादा उत्तेजना उत्पन्न होगा वह उस वह व्यक्ति उस कार्य को उतनी तेज़ी से कर पाएगा। अब एक एग्जांपल देखिए, मान लीजिए एक कंपनी में कोई बॉस आते हैं और वो मोटिवेट करके जाते हैं, या फिर एक क्लास में कोई सर आते हैं वो बच्चों को मोटिवेट कर जाते हैं। तो एक व्यक्ति के अंदर जितनी ज़्यादा ऊर्जा प्राप्त होगी, जितना ज़्यादा उत्तेजना उत्पन्न होगा, वो उतनी ही उस कार्य को उतनी तेज़ी से करेगा। ठीक है, आठवां है दोस्तों कि कोई कोई भी व्यक्ति आंतरिक या बाह्य उत्तेजना से प्रभावित होकर अपने कामों को अंजाम देता है। अगर उसके अंदर किसी भी प्रकार की उत्तेजना उत्पन्न नहीं होगी तो उस कार्य को नहीं कर पाएगा। अब सिंपल सी बात है, कोई बंदा आके कितना भी मोटिवेट करे आपको फ़र्क ही नहीं पड़ा, वही सिंपल सी बात है। किसी कोई कुछ कुछ बच्चे होते हैं ना, जैसे कि भैंस के आगे बीन बजाए, वो वाली बात है, चाहे लाख समझा लो लाख मोटिवेट कर लो, उन्हें फ़र्क ही नहीं पड़ता, वो अपने धुन में मस्त रहते हैं। उन्हीं चीज़ को यहाँ पे कहा गया है। Last but not the least, last बिंदु है, अभिप्रेरणा किसी भी व्यक्ति के अंदर ऐसी शक्ति या ऊर्जा उत्पन्न करती है कि वह अपने अंदर की शक्ति को महसूस करके अपने कामों में, अपने लक्ष्य में दिलचस्पी दिखाता है। ठीक है, तो कोई भी बच्चा कोई काम कर रहा है उसको मोटिवेट कर देंगे तो वो अपने लक्ष्य में दिलचस्पी दिखाएगा और वो काम को अच्छे से करेगा। तो दोस्तों इस मोटिवेशंस की वीडियोस में बात यहीं ख़त्म करते हैं, क्योंकि हमने इसकी मोटिवेशंस की प्रकृति और विशेषताएं देख ली और साथ ही साथ ये भी जाना कि मोटिवेशंस की कितने प्रकार होते हैं। दो प्रकार हमने जाना, कौन-कौन से, आंतरिक और बाह्य, और साथ ही साथ हमने इसका अर्थ समझा अभिप्रेरणा के। और इसकी आवश्यकता की बात हुई तो इसकी आवश्यकता वही है कि व्यक्ति के अंदर ऊर्जा, ऊर्जा प्रदान करने के लिए, व्यक्ति के लक्ष्य निर्धारित के लिए, प्रेरित करने के लिए, उत्तेजना उत्पन्न करने के लिए, तो यही इसकी आवश्यकता हो गई। ठीक है, तो हमने मीनिंग देखा, डेफिनेशन देखा, नीड्स देखी, आवश्यकता, और साथ ही साथ इसकी प्राकृतिक और विशेषताएं देखी मोटिवेशन के बारे में। अब नेक्स्ट अगर चीज़ें हैं तो वो थियरी ऑफ मोटिवेशन है, यानी कि अभिप्रेरणा का सिद्धांत है, तो वो नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। सो, उम्मीद है दोस्तों कुछ चीज़ें आपको समझ में आ रही होंगी। अगर एग्जाम्स में आएगा तो डेफिनेटली आप हेडिंग्स याद रखिए, इसके प्रकार याद रखिए, ठीक है, और इतना याद रखिए कि ये इसकी उत्पत्ति मोटम से हुई थी, जिसका अर्थ होता है मूव करना या चलना। अभिप्रेरणा क्या है कि एक आंतरिक शक्ति है जो कार्य करने में गति प्रदान करती है। ठीक है, तो ये थोड़े से पॉइंट्स याद रखिए और जैसे हेडिंग याद रहेंगे तो एग्जाम्स में इजीली लिखा जा सकता है। मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। मुझे खुशी होगी अगर आप कमेंट में फीडबैक दें कि आपको ये वीडियो और ये जानकारी कैसी लगी। सो चैनल को सब्सक्राइब करके आप चैनल से जुड़ भी सकते हैं। Thank you so much for watching this video. See you in the next video and see in the comment box. जय हिंद।